हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट टू का क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं क्या है। Find the intervals in which the function f given by f x equal to two x cube minus three x square minus thirty six x plus seven is increasing और डिक्रीजिंग। हमने बताना कि कौन से इंटरवल में ये फंक्शन इंक्रीजिंग होगा और कौन से में हमारा डिक्रीजिंग होगा। ठीक है, तो देखो क्या करना है, हमें सबसे पहले फंक्शन लिख लेना है f x equal to two x cube minus three x square minus thirty six x plus seven. भाई ये इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग वाला एक्सरसाइज है ना जो बच्चों को डर, डराता बहुत है, बट nexa classes से पढ़ रहे हो ना आप, तो डरने की जरूरत नहीं है, चिंता मत करो, मैं आपके साथ हूं। ठीक है, बेफिक्र रहो, टेंशन नहीं लेनी किसी बात की। अब यहां पे डेरिवेटिव देखो इसको, f dash x equal to, derivative निकाल लो सबसे पहले, थ्री टू जा सिक्स एक्स स्क्वायर, पावर एक डिक्रीज माइनस में, थ्री टू जा सिक्स एक्स माइनस में यहां पे थर्टी सिक्स एक्स का थर्टी सिक्स, ये डेरिवेटिव आ गया। अब यहां पे क्या करना है आपको, कॉमन ले लो, क्या कॉमन आ रहा है एफ डैश एक्स, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे, सिक्स कॉमन, अंदर क्या हो गया x square minus x minus six. अब ये क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसके क्या करेंगे हम फैक्टर कर लेंगे, तो इसके फैक्टर क्या होंगे वो लिखेंगे यहाँ पे f dash x equal to six बार रहने दो, इसके ऐसे फैक्टर निकालने हैं, मल्टीप्लाई करें तो सिक्स आए, एड सब्ट्रैक्ट करें तो माइनस वन आए, x square minus three x plus two x minus six. तो यहाँ पे f dash x equal to क्या आ गया सिक्स इंटू, यहां से कॉमन क्या आ गया एक्स, अंदर क्या हो गया एक्स माइनस थ्री, यहां से प्लस टू कॉमन, अंदर क्या हो गया एक्स माइनस थ्री। तो एफ डैश एक्स जो है मेरा वो किसके इक्वल आ गया सिक्स इंटू, एक तो फैक्टर आ गया एक्स प्लस टू और दूसरा फैक्टर आ गया मेरा एक्स माइनस थ्री। ये बात समझ में आ गई यहाँ पे। अब हमें इंटरवल निकालना है तो एफ डैश एक्स को जीरो के इक्वल पुट कर दो बस, f dash x equal to zero put किया तो यहाँ पे six into x plus two into x minus three equal to zero हो गया बच्चों। तो एक बार तो हम x plus two को जीरो के इक्वल पुट करेंगे, एक बार x minus three को इक्वल टू जीरो पुट करेंगे। तो x की वैल्यू क्या आई माइनस टू, एक x की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास थ्री आ गई। इन दोनों वैल्यूज को क्या करो नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट कर दो इंटरवल निकालने के लिए। पहले काम यहां पे minus infinity, right side positive infinity, ये माइनस टू है तो यहां पे लगा दिया माइनस टू, ये पॉजिटिव थ्री है तो यहां पे लगा दिया थ्री। इतना काम तो कर ही सकते हो ना आप, इजीली कर लोगे। अब इंटरवल देख लो, हमारे थ्री इंटरवल बन गए बच्चों, एक ये, एक ये, एक ये। इंटरवल्स क्या बने हमारे इंटरवल्स, वो बाद में देखेंगे इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, पहले इंक्रीज वो बना लो इंटरवल। एक तो बन गया माइनस इंफिनिटी से माइनस टू तक, यहां से लेके यहां तक। दूसरा बन गया माइनस टू से लेके थ्री तक, फिर तीसरा बन गया हमारा थ्री से लेके इंफिनिटी तक। तीन इंटरवल बन गए। अब या तो इनके केस बना लो, case first, case second, case third, या फिर इनको डायरेक्टली आप वैसे भी कर सकते हो। मैं तो प्रेफर करूंगा केस बना के करो तो बहुत अच्छा रहेगा। केस फर्स्ट में केस फर्स्ट में इंटरवल कौन सा है, माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस टू, और एफ डैश एक्स क्या है हमारा वो देख लो, ये वाला ये वाला ले लो, अब इजी रहेगा, six into x plus two into x minus three. अब माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू के बीच में कोई भी वैल्यू रखो, माइनस टू और माइनस इन्फिनिटी के बीच की कही है मैंने, माइनस टू नहीं रखना है, माइनस टू और माइनस इन्फिनिटी के बीच में, माइनस टू से बड़ी वैल्यू क्या आएगी, माइनस थ्री होगी, minus four, minus five, minus six, इस तरीके से, वैसे छोटी होती है वो, ठीक है। तो माइनस थ्री पुट कर लिया मान लो हमने at x equal to minus three, तो यहां पे एफ डैश एक्स देखो बच्चों क्या आएगा, six into minus three plus two, यहां पे माइनस थ्री माइनस थ्री, ये क्या हो गया माइनस का थ्री थ्री सिक्स, माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो एफ डैश एक्स क्या आ जाएगा हमारा, नेगेटिव आएगा, जो कि क्या है लेस देन जीरो, तो ये क्या हो गया हमारा डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग इंटरवल। पता लग गया या नहीं लग गया, नेगेटिव वैल्यू देगा ये हमारा रिजल्ट, और ये क्या आ गया हमारा डिक्रीजिंग इंटरवल। फिर लेंगे हम केस सेकंड, केस सेकंड में इस वाले में ले लो माइनस टू से लेके थ्री के बीच में, एफ डैश एक्स क्या है हमारा वो लिखेंगे six into x plus two into x minus three, कोई भी वैल्यू लो माइनस टू और थ्री के बीच में, मान लो वन ले लिया हमने, at x equal to one, तो एफ डैश एक्स क्या आ जाएगा हमारा, वन पुट करो six into one plus two और यहाँ पे वन माइनस थ्री, तो बच्चों नेगेटिव वैल्यू आ रही है यहाँ पे भी, तो ये आ गया नेगेटिव, तो ये भी क्या हो गया हमारा डिक्रीजिंग इंटरवल आ गया, डिक्रीजिंग इंटरवल। तो इस इंटरवल में भी हमारी वैल्यू क्या हो रही है डिक्रीज, मतलब माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू भी डिक्रीजिंग है और माइनस टू से लेके थ्री भी हमारा क्या है डिक्रीजिंग। अब बच गया थ्री से लेके इन्फिनिटी, थर्ड वाला केस। हमने कर ली एक छोटी सी गड़बड़, क्या है वो गड़बड़, यहां पे देखो ध्यान से, माइनस थ्री प्लस टू क्या था, माइनस वैल्यू आ रही थी, माइनस माइनस पॉजिटिव आएगा, ये ग्रेटर देन जीरो है बच्चों, तो यहां पे ये इस इंटरवल में इंक्रीजिंग होगा बच्चों, ध्यान रखना, हमने गड़बड़ कर दी थोड़ी सी। यहां पे पॉजिटिव वैल्यू आएगी, minus three plus two negative value, यहां से भी negative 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 positive हो जाएंगी, तो ये आएगा इंक्रीजिंग इंटरवल। ये वाला डिक्रीजिंग आ रहा है। थर्ड वाले केस में देखते हैं थ्री से इंफिनिटी वाले में, केस थर्ड क्या हो जाएगा हमारा, केस थर्ड में इंटरवल जो है हमारा क्या है थ्री से इंफिनिटी तक, और एफ डैश एक्स क्या है हमारा वो लिखेंगे यहाँ पे six into x plus two और यहाँ पे एक्स माइनस थ्री, ठीक है। तो थ्री से लेके इंफिनिटी के बीच में कोई भी वैल्यू ले लो, मान लो at x equal to four ले लिया हमने, तो यहाँ पे एफ डैश एक्स क्या आ जाएगा मेरा, ध्यान से देखो, six into four plus two into four minus three, यहां भी पॉजिटिव वैल्यू आ रही है, यहां भी पॉजिटिव वैल्यू, तो एफ डैश एक्स क्या आएगा मेरा पॉजिटिव आएगा, मतलब ग्रेटर देन जीरो। तो इस इंटरवल में क्या हो जाएगा हमारा इंक्रीजिंग फंक्शन, तो यहां पे क्या लिखेंगे f x is increasing in three to infinity. तो मतलब हमारा जो माइनस टू से थ्री था, ये वाला तो हमारा डिक्रीजिंग था, लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों इंटरवल पे हमारा क्या आ रहा है, इंक्रीजिंग फंक्शन आ रहा है। पता लग गया आपको इंटरवल्स का कि दो इंटरवल पे हमारा इंक्रीजिंग फंक्शन है और एक फंक्शन एक इंटरवल पे हमारा क्या है, डिक्रीजिंग फंक्शन। ये ध्यान से रखनी है आपको वैल्यू। यहां पे थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गई थी जल्दबाजी में, माइनस सिक्स देख लिया बस, यहां नहीं देखा कि हमने नेगेटिव वैल्यू ये भी दे रहा है, तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा। तो इस इंटरवल इस इंटरवल पे हमारा क्या है, इंक्रीजिंग फंक्शन, और जो माइनस टू से थ्री था वो है हमारा डिक्रीजिंग फंक्शन। क्वेश्चन क्लियर, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझसे पूछिए, अदरवाइज आपका चैनल है nexa classes, सपोर्ट कीजिए, दबा के शेयर कीजिए। Thank you students for watching Nexa classes.